Hello friends, welcome to Saas Bahu cooking. आज हम अपने किचन में आसानी से बनने वाली आलू मटर टमाटर बनाने जा रहे हैं। ये आसानी से बन जाती है और इसे जैसे गेस्ट अगर आपके आ गए हैं, खाना कम पड़ रहा है तो आप इसमें फटाफट पाँच मिनट में बनने वाली ये रेसिपी है। चलिए अब हम आलू टमाटर मटर बनाना शुरू करते हैं। आलू मटर टमाटर बनाने के लिए सबसे पहले हम मोटा मसाला कूट लेंगे, जिसमें मैंने दो तीन काली मिर्च, दो तीन लौंग, एक बड़ी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का लिया है। आलू टमाटर मटर बनाने के लिए सबसे पहले हम अपने कुकर को गैस पर चढ़ा देंगे मीडियम आंच पे, और उसमें डेढ़ से दो चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। तेल को गर्म होने देंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है। हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं एक चुटकी हींग डाल दूँगी। फिर इसमें मैं आधा चम्मच जीरा, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, और एक चुटकी करीब लाल मिर्च पाउडर, ये डालकर इसे मैं होने दूँगी। अब इसमें मैं अदरक और मिर्च डाल दूँगी। मैंने एक टुकड़ा अदरक का लिया था और दो हरी मिर्च लंबी लंबी काट ली थी। साथ में मैं अपनी लाल मिर्च भी डाल दूँगी इसमें, साबुत लाल मिर्च एक। आप देख सकते हैं मेरे सारे मसाले हो चुके हैं। अब इसमें मैं टमाटर डाल दूँगी। मैंने दो मीडियम साइज टमाटर इसमें बारीक बारीक काट ली है और ये डाल दूँगी मैं। ये डालकर अच्छे से चला लूँगी। अब इसमें मैं थोड़ा सा एक थर्ड, वन थर्ड चम्मच करीब नमक डाल दूँगी और उसे अच्छे से चला लूँगी।
अब टमाटर के गलने तक मैं इसे पकाऊँगी। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमारे टमाटर गल चुके हैं अच्छे से। अब इसमें हम अपना खड़ा मसाला डाल देंगे। जो मैंने वन फोर्थ लाल मिर्च ली थी, बाकी के लाल मिर्च भी डाल देंगे। धनिया पाउडर जो मैंने हाफ़ चम्मच लिया था, वो भी डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेरे मसाले अब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें मैं हाफ़ कटोरी करीब मटर डाल दूँगी। मैंने इधर फ्रोज़न मटर ली है। अगर आपके पास दूसरी टाइप की मटर, जो हमारी रेगुलर मटर है, वो है तो वो भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैं आधा चम्मच करीब घी डाल दूँगी। घी डालकर अब मैं इसे अच्छे से चला लूँगी। इसे मैंने मिलाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें आलू डाल दूँगी। एक से दो मिनट ही लगते हैं मिलाने में। अब मैं इसमें आलू डालकर इसे भी मिला लूँगी। मैंने इधर दो मीडियम साइज़ के आलू लेकर उन्हें काट लिया है। चौकोर स्टाइल में अब इन्हें मैं मिक्स कर लूँगी। हमारे टमाटर पकने में तीन से चार मिनट लगते हैं। मीडियम आंच पे इसे मैं अभी हिला रही हूँ। अब हमारे ये अच्छे से मिल चुका है। अब इसमें मैं पानी डाल दूँगी। एक कप करीब पानी। और आप अपने हिसाब से जितना आपको पतला चाहिए, पतली चाहिए सब्ज़ी, उस हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें मैं जो मैंने वन थर्ड नमक लिया था, वो पूरा डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिला लूँगी। मिलाकर अब मैं इसे फुल आंच पर एक से दो सीटी ले लूँगी। हमारी मटर, आलू, टमाटर बनके तैयार है। मैंने इसमें दो सीटी ली है तेज़ आंच पे और इसे अब मैं खोल रही हूँ। इसकी गैस भी निकल चुकी है।
आप देख सकते हैं हमारे आलू भी हो गए हैं, इसका रंग भी अच्छा आया है। देखिए आलू भी हो गए हैं। अब इसमें मैं गरम मसाला और अपनी खटाई डाल दूँगी और साथ में अपनी गैस भी चालू कर दूँगी स्लो से मीडियम पे। इधर मैंने गरम मसाला लिया है वन थर्ड स्पून और खटाई पाउडर भी मैंने वन थर्ड स्पून ही लिया है। अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। हमारे मसाले भी मिक्स हो गए हैं और हमारे सब्जी में एक बॉईल भी आ गया। अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक बाउल में निकाल कर इसे मैं धनिया से गार्निश कर दूँगी। देखिए फ्रेंड्स, हमारे लिए आलू मटर टमाटर बनके तैयार है। इसका रंग भी कितना अच्छा आया है और खाने में भी ये बहुत स्वादिष्ट है और साथ ही साथ इसकी महक भी बहुत अच्छी आ रही है गरम मसाले की वजह से और खड़े मसालों की वजह से। इसे आप आसानी से बना सकते हैं और साथ ही साथ ये आपके सर्व करने में अपने गेस्ट के सामने अच्छी लगती है। Thank you. अगर आपको आज का हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएँ सास बहू की कुकिंग के साथ आपका एक्सपीरियंस।